हेलो दोस्तों, S.k.Electronics work का स्वागत है दोस्तों। कैसे हो आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे, अच्छे ही रहोगे दोस्तों। दोस्तों ये है मेरे पास एक सिंपल एम्पलीफायर। एम्पलीफायर हो सकता है या आपका कोई होम थिएटर भी हो सकता है, कोई साउंड सिस्टम कोई भी हो सकता है, कुछ भी, बट लेकिन साउंड सिस्टम का सिस्टम होना चाहिए। तो मैं आपको एक बात चीज़ बताना चाहता हूँ, जैसे हमारे सिंपल वाले होम थिएटर या एम्पलीफायर होते हैं, तो इसमें आप Bluetooth wala mic kese lga सकते हो। हाँ जी बिल्कुल यही, हम इसमें Bluetooth wala mic लगाना है, वो कैसे कैसे लगाना है, क्या क्या ज़रूरत पड़ेगी, और बहुत ही सस्ते में लग जाता है यार। बहुत, अ, कस्टमर कोई कहेगा कि इतने महंगा वाला लगेगा, ये नहीं है, बहुत सस्ता लगेगा दोस्तों। बहुत सिंपल तरीका बताऊंगा, वीडियो को लास्ट तक देखना। देखिए बिल्कुल सिंपल एम्पलीफायर है, मतलब जो यूएसबी वगैरह लगता है, बहुत सिंपल एम्पलीफायर है। इसमें हम इसे लगा के देंगे कि कस्टमर हमारे पास ले आया था इसे। काफ़ी ज़्यादा कमेंट भी आई थी मुझे कि इस पे वीडियो बनाओ कि Bluetooth wala mic kese lgaते हैं एम्पलीफायर या होम थिएटर में। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक बने रहना। हमारे चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब अभी करो यार दोस्तों, नहीं कर रखा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो, रोज़ आपको एक वीडियो मिलती रहेगी। इसके लिए आपको क्या क्या चाहिए वो बता देता हूँ मैं आपको। सिंपली एक ये एम्पलीफायर तो चाहिए जिसमें आपको लगाना है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों एक माइक आता है हमारा मार्केट में, दो सौ से ढाई सौ रुपये का प-, आता है ये। मैं अभी आपको खोल के दिखाता हूँ। देखिए दो सौ से ढाई सौ रुपये का आता है, ज़्यादा से ज़्यादा आपके यहाँ पे तीन सौ का दे सकते हैं बस, ठीक है। तो ये wireless mic होता है, इसे wireless mic बोलते हैं। तो इसके साथ एक डिब्बी आती है जिसमें इसका मॉड्यूल होता है, वो एक वायर वगैरह और ये सब दिए गए होते हैं। इसमें वायर भी, इसमें नॉर्मल एक माइक दिया गया था, दो सेल दी, पेन, ये वाली सेल दी होती है हमारी। तो हमें सिर्फ इसमें से माइक और ये डिब्बी को निकालना है बस, और बाकी हमें एक तरफ रख देना, और बाकी का हमारा कोई भी काम नहीं है। देखना दोस्तों बिल्कुल ध्यान से समझना। अब पाँच वोल्ट से डेढ़ वोल्ट बनाने वाला भी तरीका बताऊंगा भाई। इसमें डेढ़ वोल्ट चलता है क्योंकि इसमें एक एक सेल डलती है, तो इस डब्बी को हम खोल लेते हैं क्योंकि दोनों में ही एक एक सेल डलती है भाई। माइक में तो आपको सब, अ, डालनी डालनी पड़ेगी, वो तो कंपलसरी है, क्योंकि उसमें जब डालोगे ये उससे कनेक्ट हो जाएगा। तो इसमें भी सेल डलती है, जो डब्बी है छोटी सी मॉड्यूल, इसमें भी सेल डलती है। और इसकी ऑडियो यहाँ से हमारे दोस्तों ये आउटपुट दे देता है माइक की पिन पे। तो इस बोर्ड को हम बाहर निकाल देंगे। अब देखना दोस्तों, इस बोर्ड को हमें एम्पलीफायर में सेट करना है। सीधी सी बात है, समझ गए होंगे जो मिस्त्री आदमी है, जो मैकेनिक आदमी है दोस्तों, वे समझ गए होंगे। तो अब दोस्तों ये जो ऑन ऑफ स्विच है ये तो लगा देंगे माइक के, ए, स्विच से, मतलब इसमें दो वायर हैं उससे दे देंगे, ठीक है। और ये जो हमारी ये, ए, आउटपुट वाली है, यानी कि माइक की जो पिन दी गई है, ये हम माइक के सॉकेट पे दे देंगे ऑडियो, ठीक। और लेकिन जो डेढ़ वोल्ट देनी है वो कहाँ से देनी है अभी ज़रा वो देखना आप दोस्तों। डेढ़ वोल्ट बहुत सिंपल है, वो बताएंगे बहुत ही यूनिक तरीका जो कोई दिक्कत ही ना हो। अब यही देखना है दोस्तों, ठीक है।
अब ये तो माइक को हम इसमें ये इसकी फिक्र जो इसमें वायर को बढ़ाने के लिए मतलब रेंज को बढ़ाने के लिए लगता है, उसे लगा के एक तरफ कर देते हैं। अब देखिए दोस्तों, ये हमारा सिंपल एम्पलीफायर, अच्छे से देख लीजिए, इसमें अभी कुछ नहीं लगाया हुआ है, वही है जो नॉर्मल होता है। ठीक, अब इस मॉडल को कैसे कैसे लगाना है अब ज़रा देख लीजिए। सबसे पहले इसमें से जो हमारा माइक का जो स्विच है इसको हम खोल लेते हैं यहाँ से, वो सॉरी ये जो पिन है माइक की। फिर उसके बाद में ऊपर स्विच भी है, ठीक है, इसे हमें निकाल लेना है। एक इसमें बीच वाला वायर होगा और एक साइड वाला, साइड वाला ग्राउंड है, बीच वाला जो है बिल्कुल वो हमारा दोस्तों ऑडियो के लिए है। दोस्तों मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ, अगर आप इस एम्पलीफायर में या किसी भी एम्पलीफायर में लगा रहे हो तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप एक प्री एम्प भी लगाइए। प्री एम्प की मतलब एक छोटा सा बोर्ड होता है माइक के लिए, मैंने वीडियो बना रखी है, आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हो, अन्यथा आप डिस्क्रिप्शन चेक कर लो, मैं उसमें लिंक इसका दे दूँगा। मतलब एक प्री एम्प बनाइए तब माइक की अच्छी आवाज़ आती है और भी तेज़ आती है, अन्यथा दोस्तों बहुत ही आपको ऐसा लगेगा कि कम बज रहा है, मतलब बजेगा तो सही, आपको लगेगा कि कम बज रहा है। दोस्तों प्री एम्प लगाना ज़रूरी है, पर मैं आपको प्री एम्प के बिना चला के दिखाऊंगा। अभी हमारा एक कार्ड होता है, इसमें एक रेगुलेटर लगा होता है छोटा सा, यहाँ पे तीन पिन का, ये करेगा हमारा पाँच वोल्ट से डेढ़ वोल्ट, वैसे थ्री पॉइंट थ्री के से कराया जाता है यहाँ पे, पर ये पाँच वोल्ट से भी कर देगा। तो मैं इसका ज़रा आपको नंबर वगैरह सब दिखा देता हूँ अभी। ये है दोस्तों हमारा रेगुलेटर, ए एम एस ग्यारह सत्रह नंबर है इसका। पिन नंबर वन इसकी ग्राउंड है, दूसरी आउटपुट है और तीसरी इनपुट है। तो जो आउटपुट है बीच वाली, इसका जो ऊपर का जो एरिया है बॉडी, तो वही दोस्तों हम इसे उसमें दे देंगे मॉड्यूल में, क्योंकि आउटपुट डेढ़ वोल्ट देता है ये, तो इसे हम मॉड्यूल में दे देंगे, मॉड्यूल के पॉजिटिव पे, ठीक है, क्योंकि आउटपुट में पॉजिटिव देता है। तो जहाँ पे सिंपल था बिना स्प्रिंग के, तो वहाँ इसे दे देंगे। हमने इसका ऑन ऑफ स्विच निकाल दिया है, ठीक है। तो इसकी जो ऊपर का बॉडी सिरा है आउटपुट वाला, वो हम मॉड्यूल के प्लस पे दे देंगे, ठीक है। यहाँ पे इसको सोल्डरिंग कर देते हैं, फिर बिल्कुल करीब से आपको दिखाएंगे। एक एक स्टेप समझा रहा हूँ दोस्तों, मिस्टेक मत करना। बहुत बढ़िया तरीका है, यूनिक तरीका है। जो पहले से इसे बाहर से यूज़ कर रहे होंगे वे समझ गए होंगे, अंदर भी ऐसे ही सेम यूज़ होने वाला है। जैसे साउंड बाहर आता था ऐसे साउंड आपका अंदर आएगा। देख लीजिए दोस्तों, इसका जो बॉडी वाला सिरा है आउटपुट, वो मैंने प्लस पे कनेक्ट कर दिया जहाँ पे हमारा स्विच लगा हुआ था, पर लेकिन जो इसे वोल्टेज देंगे वो हम स्विच से दे देंगे, बात तो एक ही है ना। तो ऐसे करेंगे। अब दोस्तों इसमें तीन पिन है, बीच वाली को छोड़ देना है हमें। अब हमें करना क्या है, जो फर्स्ट पिन है वो निगेटिव है, यानी कि जो इनपुट का निगेटिव। तो इनपुट का निगेटिव और आउटपुट का निगेटिव तो सेम ही रहेगा, सीधी सी बात है। पर लेकिन जो इनपुट का पॉजिटिव है वो हम अठहत्तर जीरो पाँच से देंगे, जो नीचे लगा हुआ है पाँच वोल्ट, ठीक है। और जो बीच वाले वो तो आउटपुट मिल ही रही है क्या इसे हमारी मेन मॉड्यूल को। तो हमें करना क्या है, यहाँ से एक वायर उठा के इनपुट निगेटिव से, और जो हमारा स्प्रिंग वाला एरिया था सेल का निगेटिव लग रहा था जिधर, उधर इसे लगा देंगे। तो ये न्यूट्रल का वो सॉरी निगेटिव भी कनेक्ट हो गया और पॉजिटिव भी कनेक्ट हो गया डेढ़ वोल्ट का, ठीक है। ये हमारा पाँच वोल्ट टू डेढ़ वोल्ट देता है। तो अब हमें करना क्या है, उसको छोड़ दीजिए, उसका काम कंप्लीट है। अब ये जो हमारा ट्रांसफार्मर के पास में ही अठहत्तर जीरो पाँच लगा है, ये हमारा पाँच वोल्ट कन्वर्ट करता है उन्नीस वोल्ट नौ वोल्ट से लेकर उन्नीस वोल्ट तक। इसे कितनी मिल जाए तो ये पाँच ही देता है, बारह वोल्ट से हमारी पाँच वोल्ट करने के लिए। तो इसके आउटपुट जो पिन है, हम क्या करेंगे, माइक का जो स्विच है आपका मोड चेंज करने के लिए, जो आगे फ्रंट पे माइक वाला स्विच लगा हुआ है उस पर। अन्यथा आप दोस्तों अगर आप किसी एम्पलीफायर और अदर में लगा रहे हो उसमें नहीं है तो आप अलग से साइड में स्विच लगा दीजिए, वहाँ भी काम करेगा। तो हमें हम ऑडियो ऑडियो के तार हटा देते हैं इसमें से, अभी माइक के स्विच में से अभी इसका काम नहीं है, ठीक है। तो अब हमें करना क्या है, अठहत्तर जीरो पाँच से जो पाँच वोल्टेज आएगी वो हम स्विच से सीरीज में देते हुए मॉड्यूल तक लेके जाएंगे। वो कैसे भाई, इसमें टोटल छः पिन होती हैं, लास्ट में दो, बीच में दो, सबसे पहले दो। तो लास्ट की दो जो हैं वो तो मॉड्यूल पे दे देंगे या वहाँ पे पाँच वोल्ट दे देंगे, बात एक ही है। और जो फिर बीच में दो जो हैं एक साथ आमने सामने बिल्कुल, तो उनको एक जगह जॉइंट करके मॉड्यूल पे दे देंगे। जैसे ही हम अंदर को बटन को प्रेस करेंगे तो वे दोनों पिन टच हो जाएंगे और मॉड्यूल पे हमारी जो पाँच वोल्ट जाके डेढ़ वोल्ट में कन्वर्ट होगा मॉड्यूल पे मिल जाएगी। तो ये प्रोसेस आपको ध्यान से करना है, ठीक है दोस्तों, गलती नहीं करनी। सौ परसेंट वर्क करता है, मैंने पहले भी काम ये किया था पर मैंने वीडियो नहीं बनाई थी, अब क्या मैं वीडियो बना रहा हूँ सेपरेट। तो ये जो हमारी पाँच वोल्ट हमारी माइक के स्विच से निकली, तो ये हम मॉड्यूल वो जो हमने ग्यारह सत्रह जो लगाया था उसकी इनपुट पे दे देंगे, यानी पिन नंबर थ्री पे, ठीक है। और ग्राउंड जो दोस्तों यानी कि बीच वाली पिन से अठहत्तर जीरो के पाँच की पिन से बीच वाली से, और ये जो मॉड्यूल पे जो हमारा रेगुलेटर लगा है इसकी पिन नंबर वन पे देख लीजिए, जैसे हमने यहाँ पे किया है, ठीक है भाइयों। देख लीजिए अच्छे से देख लीजिए, कोई भी दुर्विधा नहीं चाहिए मन में, चाहे कमेंट करके मुझे सवाल पूछना, चाहे अच्छे से दोबारा देख लेना, पर समझना ज़रूर, निगेटिव कमेंट मत करना प्लीज़। एक बार वीडियो को लाइक तो बनता है दोस्तों, हम आपके लिए मेहनत कर रहे हैं। इस तरह से करना है, एक बार हम इसे चेक और कर लेंगे।
ठीक है, सीधी सी बात है दोस्तों, इस तरह से आप करोगे तो काम होएगा ही होएगा। देखिए मैं ऑन करता हूँ, देखिए दोस्तों माइक का स्विच ख़राब है, जैसे मैं अंदर को प्रेस कर रहा हूँ तुरंत बल्ब जल रहा है वहाँ पे, देख लीजिए। तो मैं इसका माइक को स्विच का भी कुछ करता हूँ, या तो मैं चेंज करना होगा या इसमें सफाई वफाई करके देखते हैं। देखिए अंदर रुक नहीं रहा है, अन्यथा रुक जाता है। देखिए वहाँ पे लाइट जली है, जैसे छोड़ता हूँ बंद और जैसे छोड़ अंदर दबाता हूँ जल रही है। तो ये तो वर्किंग में। देखिए दोस्तों मैंने अंदर दबाया और चल गया। अब देखिए यहाँ पे रेड लाइट इसमें रह गई है। अब मैं आपको वोल्टेज काउंट करा दूँ। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ ये 1.2 वोल्ट से लेके 2.2 वोल्ट तक भी चल जाता है, कोई दिक्कत नहीं होती। इससे ऊपर चलाओगे दिक्कत है, इससे नहीं चलाओगे तब भी दिक्कत है। तो इसके अंदर अंदर वोल्टेज देनी है। अब मैं आपको इसकी वोल्टेज दिखाता हूँ। देखिए 1.9 दिखा रहा है, 20 वोल्ट पे करता हूँ जो सही सही दिखाई। देखिए प्लस वाला मैंने बताई थी उसकी बॉडी ऊपर का सीना, देखिए 1.89 के आसपास आ रही है। तो ये बिल्कुल करेक्ट वोल्टेज है, सही है, कोई दिक्कत नहीं है, बेहतरीन चलेगा इसमें। ठीक है, हमें मॉड्यूल को वोल्टेज सही मिल रही है, पर इनपुट 5 है और 1.5 वोल्ट हमारी आउटपुट है मॉड्यूल पे। ठीक है, बिल्कुल सही है दोस्तों। ये जो माइक के जो ये एक वायर है, इसको दोस्तों माइक के प्लस पे लगा दीजिए, मतलब जो माइक का बीच वाली पिन थी, माइक की जो इसमें पिन निकली थी, वैसे इससे कोई मतलब नहीं है, यहाँ पे हमें ऑडियो का वायर लगाना था, पर हम माइक के उस पर लगा देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। मतलब भाई जहाँ से माइक की जो पिन है उस पर जो ऑडियो हमारी जा, जा रही थी, जो वहाँ पे हमारे सेलेक्टर स्विच पे लग रही थी, वैसे तो हम वहाँ से देंगे, पर लेकिन दोस्तों मैं इसलिए लगा रहा हूँ जिससे कि आपको मन में दुर्विधा ना हो। तो माइक के सॉकेट से लगा दिया हमने, माइक का सॉकेट के जो यहाँ पे पिन लगा हुआ था एक, उसके बीच वाली पिन से लग गया। अब जो इसमें ऑडियो देनी है वो वॉल्यूम से देनी है, अगर प्री एम्प हो तो प्री एम्प से दे दीजिए। अब हमने ये यानी कि माइक का प्लस तो लगा दिया, अब माइक का निगेटिव कहाँ से देना है, वहीं पे से ही, जो हमारा बैटरी का निगेटिव है इसमें। ठीक है, मतलब जैसे जैसे उसमें हटाया था हमने ऐसे ऐसे इसमें लगाना है, बस इसमें हमने खोल के लगा दिया, उसमें बंद था वो, बस ये है। अब इसमें माइक का निगेटिव और देना है, यानी कि हमने माइक का पॉजिटिव तो दे दिया, माइक का निगेटिव भी। अब आप कहोगे कि इसमें ऑडियो जाएगी कहाँ से, मतलब मेन बोर्ड को ऑडियो जाएगी कहाँ से, वो भी हम दिखाएंगे। अभी वो मैंने वायर नहीं लगाया, अभी दिखाता हूँ। पहले माइक के अंदर सेल डालते हैं, इसमें एक सेल डलती है हमारी, जो घंटे वाली सेल होती है, सेल भी अब काफ़ी महंगी आती है। तो दोस्तों देखिए ये दोनों लेफ़्ट राइट के तार एक जगह, लेफ़्ट राइट के वॉल्यूम के हैं। फ़िलहाल मैंने दोनों को एक जगह लगा के चेक कराने के लिए लगाऊंगा, तो मैं दोनों को माइक के पॉजिटिव पे ही लगा देता हूँ पिन पे, या तो आप इन्हें डायरेक्ट बोर्ड पे भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लगा दिए, ठीक है, इतना काम उन्होंने कर दिया।
अब आपको एक बार इसका ग्राउंड भी देना है माइक का, अन्यथा दोस्तों हमिंग आएगी। दोस्तों थोड़ी बहुत उन्नीस बीस हमिंग बन सकती है कि या तो ट्रांसफार्मर से अलग रखें या जो है यहाँ पे एम्पलीफायर सेक्शन बोर्ड है और ऑडियो सेक्शन बोर्ड, इससे अलग रखें। अगर आप प्री एम्पलीफायर लगा दो तो टेंशन ही ख़त्म हो जाएगी आपकी। प्री एम्प लगा दीजिए, उसमें नॉइस नहीं आएगी, काफ़ी अच्छी आवाज़ भी आएगी, सब कुछ। पर ये मैंने दोस्तों एक आपको बिल्कुल पूर्ण रूप से डेमो दिखाया और बिल्कुल चला के दिखाऊंगा बढ़िया तरीके से। ये हंड्रेड वन परसेंट work करेगा। जो मैकेनिक हैं वो तो समझ गए होंगे, जो हमारे नए नए बंदे हैं वो अभी समझे नहीं होंगे कैसे कैसे है ये, पर मैंने इस तरह समझाया दोस्तों, समझ गए होंगे, मुझे यकीन है। तो अब दोस्तों थोड़ा सा एक बार हम टेस्टिंग के ऊपर देखेंगे। हमने उसे ऑन किया, सेट को हम ऑन करते हैं, तो ज़रा इसे ऑन करते हैं, देखना दोस्तों।
Hello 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 hello.
तो दोस्तों यहाँ पे अभी थोड़ी सी हमिंग है, वो किस लिए अभी देखिए दोस्तों, एक हमारा ग्राउंड कनेक्ट नहीं हुआ है, ठीक। हम इसे बंद करते हैं, अभी हमिंग है पर हमारा काम कर रहा था। अभी हम इसमें ग्राउंड कनेक्ट करेंगे। जो माइक की भाई यहाँ पे पिन लगी हुई थी, एक तो बीच वाला था, एक उसके साइड वाला था। तो साइड वाला जो है वो आपका ग्राउंड करेंगे इसे, यानी कि बॉडी पे, या माइक की पिन की निगेटिव पे लगा दो, माइक माइनस पे, ठीक है। तो यहाँ से हमने एक जंपर उठाया माइक माइनस से, मैं दोबारा से लगाता हूँ, माइक माइनस से एक जंपर उठाया, तार उठाया यानी कि, और माइक माइनस की पिन पे लगा दे या बॉडी पे लगा दो, बात एक ही है, ठीक है। ये लग गया हमारा, ऑन करते हैं, ऑन हो गया देखिए, ठीक है। तो इसको मैं अच्छे से लगा दूँ, अभी सोल्डिंग नहीं हुई है, या तो इसकी ग्राउंड पे लगा दीजिए। मैंने कहने का मतलब ये है कि ग्राउंड वाली पिन है, इस पर हमिंग जीरो कर देता है। अगर फिर भी आपकी रह जाती है तो मैंने बताया आपको एक प्रीएम्प लगाइए, उससे काम हो जाता है। प्रीएम्प नहीं लगाना था क्या होता है तो समझ जाए होंगे आप, मैंने वीडियो बना रखी है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप जाके देख सकते हो, ठीक है दोस्तों। वो सिंपल तरीका बताया, अन्यथा आप ख़रीद के भी ला सकते हो। तो इस बोर्ड को आपको कहीं भी सेट कर लेना है कैसे भी। अभी मैं आपको चेक करके दिखाऊंगा, इसमें माइक को ऑन ऑन करके और इसकी साउंड वगैरह चेक करके, तो बहुत ध्यान से सुनना दोस्तों, ठीक है। अब मैंने ऑन किया, अब देखिए, देख लीजिए वर्किंग में है दोस्तों। तुम बोलिए। ये मैंने
Hello hello hello.
ये थोड़ी सी नॉइस आ रही है वो, पर बाहर की नॉइस है।
Hello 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 hello
hello hello hello hello hello hello.
ये काम कर रहा है दोस्तों। कॉलम में आपको आवाज़ सुनाई दे, माइक में इतना जल्दी फीड नहीं होता, मतलब जो हम साउंड रिकॉर्ड कर रहे हैं अपना, उसमें इतनी जल्दी अच्छे से फीड नहीं हो पाता है। जब आप बिल्कुल रियल चलाओगे जब आपको अपने आप पता लग जाएगा। ठीक है दोस्तों, देखिए
हेलो,
देखिए बॉक्स रेडी है।
हेलो,
इसमें इसका साउंड है।
Hello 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 hello.
तो दोस्तों हमारा amplifier mic लग के बिल्कुल रेडी है। इसमें प्री एम्प और लगा देंगे तो हमारा बेस्ट परफॉर्मेंस वर्किंग करेगा और बिल्कुल भी हमिंग नहीं आएगी। I hope आपको दोस्तों वीडियो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना। आज के इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।